नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Priyanka with suvichar में। Nirjala Ekadashi का व्रत जेठ मास के शुक्ल पक्ष की Ekadashi तिथि को किया जाता है। हिंदू धर्म में Ekadashi व्रत का केवल धार्मिक महत्व ही नहीं है, बल्कि यह व्रत मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। Ekadashi का व्रत भगवान विष्णु की आराधना को समर्पित होता है। इस दिन Ekadashi का व्रत करके श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार दान भी करना चाहिए। इस दिन विधि पूर्वक जल कलश का दान करने वाले को पूरे वर्ष भर की एकादशियों का फल मिल जाता है। इस प्रकार जो इस पवित्र Nirjala Ekadashi का व्रत रखता है वह समस्त पापों से भी मुक्ति हो जाता है। मैं पिछले वीडियो में बताई थी कि Nirjala Ekadashi के दिन क्या क्या चीज़ का दान करना चाहिए, घड़े का दान कैसे करना चाहिए, छाता का दान कैसे करना चाहिए। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। एक बार बहुभोजी भीमसेन ने व्यास जी के मुख से प्रत्येक Ekadashi को निराहार रहने का नियम सुनकर विनम्र भाव से निवेदन किया कि महाराज, मुझसे कोई व्रत नहीं किया जाता, दिन भर बड़ी तेज भूख लग रही है, अतः आप कोई ऐसा व्रत बता दीजिए जिसके प्रभाव से स्वतः सतगति हो जाए। तब व्यास जी ने कहा कि भीम, तुमसे वर्ष भर की Ekadashi नहीं हो सकती तो केवल एक Nirjala Ekadashi का व्रत रख लो, इसी से साल भर की Ekadashi करने के समान फल मिल जाएगा। तब भीम ने वैसा ही किया और स्वर्ग को गए। इसलिए यह Ekadashi भीमसेनी Ekadashi के नाम से भी जानी जाती है। सनातन शास्त्रों में निहित है कि Nirjala Ekadashi के दिन जल की एक बूंद भी ग्रहण नहीं करनी चाहिए। ऐसे में यह व्रत एक तपस्या के समान हो जाता है, क्योंकि इतनी कठिन गर्मी में बिना पानी बिना पिए व्रत रख अपने आप में एक बहुत भारी और कठिन तपस्या होती है। हालांकि जो लोग शारीरिक रूप से अस्वस्थ हो, ऐसे लोग फल और जल ग्रहण करके बाकी अन्य Ekadashi व्रतों की तरह भी इस Ekadashi का व्रत रख सकते हैं। ज्येष्ठ महीने में जल की पूजा करने का महत्व है, क्योंकि इस महीने में सूर्य देव का तेज प्रचंड होता है, जिससे गर्मी बहुत अधिक पड़ती है और Nirjala Ekadashi के व्रत में जल का पूरी तरह से त्याग करके एक कठिन तपस्या की तरह कठिन नियम का पालन करते हुए इस व्रत को रखा जाता है। इसलिए जो लोग पूरे वर्ष भर की Ekadashi का व्रत ना रख पाते हैं तो उन्हें इन दिन सभी नियमों का पालन करते हुए व्रत रखना चाहिए। ऐसा करने से एक तो इन्हें साल भर की सभी एकादशियों व्रतों का पुण्य प्राप्त हो जाएगा, दूसरे उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी और ऐसे भक्तों को जन्म जन्मांतर के पापों से मुक्ति मिलकर अंत में वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। इस बार Ekadashi की तिथि 2 दिन तय है। ऐसे में यह असमंजस है कि यह व्रत Nirjala Ekadashi का व्रत किस दिन रखना सही होगा।
इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको किस तिथि में व्रत रखना चाहिए, चाहे गृहस्थ जन हो या फिर वैष्णव जन हो। कौन सी तिथि में निर्जला एकादशी का व्रत आपके लिए शुभ रहेगा और व्रत का पारण आप कब से कब तक कर सकते हैं और जल किस समय ग्रहण कर सकते हैं। यदि बहुत तेज प्यास Ekadashi व्रत में आपको लगती है, आपने निराहार और निर्जला रहकर इस व्रत को किया है, तो आप जल की बूंद या जल कब ग्रहण कर सकते हैं ताकि आपका व्रत भी बना रहे और व्रत टूटने का दोष भी आपको ना लगे। इस बार Ekadashi तिथि आरंभ होगी 17 जून सोमवार को सुबह 4:04 से और Ekadashi की तिथि समाप्त होगी 18 जून मंगलवार की सुबह 6:02 पर। Ekadashi की तिथि 2 दिन तय है। ऐसे में दूसरे दिन वाली Ekadashi जिसमें द्वादशी भी मिली हुई है, इस तिथि में उपवास करना सभी भक्तों के लिए, चाहे गृहस्थ जन हो चाहे वैष्णव जन हो, सभी लोगों के लिए शुभ फलदायी रहेगा। इसलिए इस बार केवल 18 जून मंगलवार के दिन ही Ekadashi का व्रत रखा जाएगा और दसवीं तिथि के नियमों का पालन आपको 17 जून को करना होगा। भगवान विष्णु को भोग में इस दिन तुलसी पत्र जरूर अर्पित किए जाते हैं, तो तुलसी पत्र भी आप या तो सोमवार को सुबह सूर्योदय से पहले ही तोड़कर रख लें या फिर आप शनिवार के दिन ही तोड़कर रख सकते हैं, क्योंकि रविवार के दिन तुलसी पत्र नहीं तोड़े जाते हैं, क्योंकि ज्येष्ठ के महीने में बहुत अधिक गर्मी पड़ती है। ऐसे में Ekadashi के दिन जल अर्पित ना करने से तुलसी का पौधा मुरझा या सूख जाता है, तो आप तुलसी के पौधे को छांव में रख सकते हैं। जिस दिन आप Ekadashi व्रत रखें केवल उसी दिन तुलसी के पौधे में जल अर्पित ना करें, उससे पहले और अगले दिन आप तुलसी जी में जल अर्पित कर सकते हैं। द्वादशी तिथि आरंभ होगी 18 जून मंगलवार की सुबह 6:02 से और इसी के साथ ही हरिवासर का समय भी शुरू हो जाएगा। 19 जून बुधवार को सुबह 7:02 पर द्वादशी तिथि समाप्त होगी और हरिवासर का समय 18 जून मंगलवार को दोपहर 12 बजे तक समाप्त होगा। नियमों के अनुसार हरिवासर के व्रत नहीं खोला जाता है, इसलिए 19 जून बुधवार को सुबह 5:45 से 7:28 तक बीच में निर्जला एकादशी का व्रत का पारण किया जाएगा, यानी उपवास खोला जाएगा। Ekadashi के दिन आप जल का दान जरूर करें। जल से भरे घड़े का दान किसी सुयोग्य ब्राह्मण को या सुपात्र को, किसी निर्धन व्यक्ति को दान दे सकते हैं। इसके अलावा आप मौसमी फलों का दान कर सकते हैं, चप्पल, जूते, छतरी का भी दान आप कर सकते हैं। आप सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं। अन्न दान भी किया जाता है। आप चाहें तो जौ या जौ के सत्तू का भी दान कर सकते हैं। द्वादशी तिथि के दिन व्रत का पारण करने से पहले किसी योग ब्राह्मण को अपने घर पर आमंत्रित करके उन्हें भोग प्रसाद में दक्षिणा देकर विदा करें और उसके बाद आप भगवान विष्णु के समक्ष बैठकर हाथ में जल और तुलसी पत्र लेकर भगवान से अपने द्वारा रखे गए उपवास को स्वीकार करने का आग्रह करते हुए तुलसी पत्र और जल का सेवन करें। इसके बाद कुछ देर के बाद आप शुद्ध स्वास्तिक और हल्का फुल्का भोजन कर सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। जो लोग भी निर्जला एकादशी का उपवास एकदम निराहार और निर्जला रहकर करते हैं, उन्हें व्रत रखते समय, संकल्प लेते समय आचमन करते हुए जल की बूंदें ग्रहण करनी चाहिए। इस व्रत में आप Ekadashi के दिन ब्रह्म मुहूर्त से पहले पहले जल का सेवन करने के बाद फिर ब्रह्म मुहूर्त से लेकर अगले दिन के सूर्योदय तक आपको जल का त्याग करना चाहिए। जल का आप त्याग कर सकते हैं। इस बीच अगर Ekadashi का व्रत रखते समय आपको बहुत अधिक प्यास लगती है तो आपको बिना पानी के रहना मुश्किल हो जाए तो आप ऐसी अवस्था में आप पानी से कुल्ला कर सकते हैं और बहुत अधिक आवश्यकता हो तो शाम की पूजा करने के बाद आचमन जितना जल भी ग्रहण किया जा सकता है, इससे कोई दोष नहीं लगता है। यह थी आज की वीडियो। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय विष्णु नारायण जरूर लिखिएगा।